किसानों के लिए अच्छी खबर सामने आई है। हरियाणा में नरमा फसल की आवक मंडियों में शुरू हो चुकी है। प्रदेश के किसानों में चेहरे खुशी से खिल गए। नरमा के भाव में आज भारी उछाल दर्ज किया गया है। नरमा के भाव में एक सौ रुपए की तेजी के साथ भाव दस हजार रुपए के पार जा चुका है। वहीं बीते कुछ दिनों में फरवरी महीने के दौरान नरमे का भाव दस हजार रुपए के करीब पहुँचा था, जिसके बाद इसकी कीमतों में लगातार गिरावट बनी रही। अब हरियाणा के अलग अलग अनाज मंडियों में किसान नरमा की फसल को बेचने के लिए आने लगे हैं। हालाँकि अभी मंडियों में नरमा की आवक थोड़ी कम हो रही है। इस सीजन की शुरुआत में नरमे का रेट नौ हजार रुपए से शुरू हुआ था, जिसके बाद नरमे के भाव में प्रति क्विंटल लगातार बढ़ोतरी हुई है। बीते दिनों सिरसा मंडी में नरमे का भाव निन्यानवे सौ बत्तीस रुपए था, जिसके बाद आज ये भाव बढ़कर दस हजार एक सौ बीस रुपए के करीब पहुँच गया है। जानकारी के लिए बता दें कि इस सीजन में प्रदेश में कई जिलों में कपास की खेती की जा रही है। ऐसे में नरमे के भाव में तेजी आने से किसानों की आमदनी पर इसका सीधा प्रभाव पड़ता दिखाई दे सकता है। सिरसा जिले की बात करें तो वहां के किसान सबसे ज्यादा कपास की खेती करते हैं। हालाँकि इस बार मौसम के प्रभाव से कुछ इलाकों में फसलें खराब भी हुई हैं, लेकिन इसके बावजूद भी कीमतों में हुए इजाफे का लाभ किसानों को जरूर मिलेगा। और बाजार जानकारों का कहना है कि इस बार कपास की कीमतें तेजी के साथ कारोबार करती रहेंगी। Bureau report, market times TV.